दोस्तों, फिर हम बात करेंगे ftx के ftt token के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स करेंगे। करंटली कॉइन 4.1 यूएसडी पर ट्रेड कर रहा है। सुबह इस कॉइन ने ऑलमोस्ट 4.8 यूएसडी से ऊपर वाला लेवल हिट किया और हमने जो आपको प्रीवियसली इस कॉइन में एंट्री शेयर की थी, अगर आपने वहाँ बाई किया होगा तो आपने एक बहुत अच्छा 30-40% से ज़्यादा का क्विक प्रॉफिट जनरेट किया और अब इस कॉइन में एक अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिल रहा है। जिन्होंने प्रीवियसली एंट्री मिस की, प्रॉफिट जनरेट नहीं किया और अभी इस कॉइन में एंट्री देखना तो किस लेवल पर आपको इस कॉइन में एंट्री लेनी है, कहाँ तक इसके प्राइस में करेक्शन देखने को मिलेगा और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके। चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरी रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगी और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। Three point zero four point zero eight USD पर अभी कॉइन ट्रेड कर रहा है। 3.9 वाला लेवल इस कॉइन ने हिट किया और यहाँ पर 4 आवर का चार्ट ओपन करें तो इस कॉइन ने सुबह के टाइम में, नाइट के टाइम में ऑलमोस्ट 5.89 यूएसडी वाला लेवल हिट किया था और वहाँ से फिर वापस करेक्शन देखने को मिला। रिसेंटली जो मार्केट में अच्छी खासी फ्लक्चुएशन देखने को मिली, डंप देखने को मिला, वहाँ इस कॉइन ने 2.7, 2.9 यूएसडी तक का लो बना लिया था। और हमने आपको जो प्रीवियस वीडियोस में एंट्री शेयर की थी 18 ऑफ नवंबर वाले वीडियो में, 20, 22 वाले वीडियो में, एज इट इज़ अगर आपने बाय किया होगा और क्विक जो टारगेट हमने बताए थे वहाँ सेल किया होगा तो आपने 30-40% का क्विक प्रॉफिट इस कॉइन के अंदर जनरेट किया। और अभी भी आपने होल्ड किया होगा तो जो शॉर्ट टर्म के टारगेट है उसके लिए अगर आपने होल्ड किया होगा तो आपके पोर्टफोलियो में अच्छा खासा 20 से परसेंट से ज़्यादा का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ टारगेट हिट किया, वहाँ से थोड़ा करेक्शन देखने को मिल रहा है। डेली का चार्ट ओपन करें तो यहाँ पर इस कॉइन में जुलाई मंथ के अंदर बड़ा डंप देखने को मिला था। ftx एक्सचेंज का टोकन है ये, ftx जो है वो क्रिप्टो डेरिवेटिव ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है और जिसका जिसने कुछ स्कैम्स वगैरह किए थे, आई होप आपके नॉलेज में होगा। हमने प्रीवियस जो वीडियोस है उसमें आपको बार बार बताया भी है कि इस कॉइन में रिस्क इन्वॉल्व है, आपको किस टाइप से अवेयर रहना है, कितनी इस कॉइन में आपको कैपिटल लगानी है, ये सारी चीज़ें हमने प्रीवियस वीडियोस में बैक टू बैक बताई है, क्योंकि ये कॉइन जो रिस्की हो सकता है, यहाँ पर मूवमेंट ज़रूर हो रहा, फ्लक्चुएशन हो रही है, मार्केट में मूवमेंट है, इस कॉइन के अंदर भी यहाँ पर वॉल्यूम आ रहा है, लेकिन इस कॉइन में उतना सेफ नहीं है जितने हम जो दूसरे कॉइन्स में ट्रेड करते हैं। तो हमने बताया था कि इसमें मैक्सिमम आपको जो टोटल आपकी कैपिटल है उसका 10% से ही ट्रेड करना, और आपके पास अच्छी खासी कैपिटल भी होनी चाहिए। और उस 10% का अगर कभी बाई चांस ऐसी कोई सिचुएशन होती है, कुछ ऐसी न्यूज़, क्योंकि इसके जो सीईओ है उसको जेल वगैरह हुई है अभी यूएस के अंदर, यूएस जो डिपार्टमेंट है जुडिशियल डिपार्टमेंट, वो उसकी तरफ से अभी प्रीवियस मंथ में। तो अगर ऐसी कोई सिचुएशन आती है, कुछ ऐसी न्यूज़ निकल के आती है इस कॉइन में आने, इस एक्सचेंज के अंदर आने वाले टाइम में, तो वो जो कैपिटल है वो आपके रिस्क में नहीं रहे। हालांकि अभी मूव कर रहा है तो आपको प्रॉफिट भी जनरेट करना है, लेकिन उतनी ही कैपिटल से ट्रेड करना है, शॉर्ट टर्म में भी इन्वेस्ट करना है। यहाँ पर जब इस कॉइन ने यहाँ से मूव करना स्टार्ट किया था तब हमने आपको टारगेट जो बताए थे, हमने टारगेट बताए थे वहाँ पर टेन ऑफ नवंबर और इलेवन ऑफ नवंबर को वीडियो शेयर किया था। फोर यूएसडी और four point five USD, max to max five USD तक के टारगेट थे इस कॉइन के। और यहाँ इस कॉइन ने फाइव पॉइंट फाइव थ्री को ट्राई किया था, वहाँ भी हमने यानी नवंबर की स्टार्टिंग में टेन टू इलेवन नवंबर को इस कॉइन में प्रॉफिट जनरेट किया। फिर यहाँ जब करेक्शन हुआ, हमने 18 को वीडियो शेयर किया था, 3.53 पर ये कॉइन था, दो लेवल पर एंट्री बताई थी, 3.5 और 3.2 यूएसडी वाले लेवल पर। उसके बाद भी और भी ड्रॉप हुआ तो सेकंड एंट्री हमारी थी 3.3 और 3 यूएसडी, यानी कि इतने ड्रॉप के चांसेस थे इस कॉइन में 3.2 यूएसडी, 3.1 यूएसडी तक के वो लेवल हमने बताए थे। क्विक टारगेट 4.2, 4.6 यूएसडी वाले बताए थे, जिसको अगर देखें तो अभी इस कॉइन ने एज इट इज़ हिट किया है और शॉर्ट टर्म में 5.5 तक का टारगेट था। कल भी हमने वीडियो शेयर किया था जब ये कॉइन फोर पॉइंट फाइव पर आ गया था, वहाँ भी हमने टारगेट बताए थे और कल एंट्री भी हमने शेयर की थी कि अगर आपने एंट्री मिस की है तो ये नहीं करना कि ये मूव कर रहा जल्दीबाजी में 4.2, 4.5 पर एंट्री ले ली, वो आपके लिए रिस्की हो सकती है। तो हमने आपको बताया था कि आपको 3.6 और 3.3 की बाय लिमिट लगा के रखनी है। प्राइस अगर डंप होती है, बीटीसी करेक्शन लेता है, ऊपर वाले लेवल से रिजेक्ट होता है, तो आप उस लेवल पर बाई कर लेंगे। अभी क्या सिचुएशन है देखिए, डेली के अंदर अगर हम बात करें तो इस कॉइन ने 4.2 यूएसडी के अराउंड में डेली क्लोजिंग की है। अब 4.8 यूएसडी वाला जो लेवल है वो इस कॉइन के लिए एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस एरिया है और 4 यूएसडी वाला जो लेवल है वो सपोर्ट एरिया है इस कॉइन के लिए, डेली के अंदर भी और 4 आवर में भी। 4 यूएसडी वाला जो लेवल है वो प्रीवियसली रेजिस्टेंस एरिया था और अब सपोर्ट बन गया है, क्योंकि डेली क्लोजिंग हमें four point four, four point three USD के अराउंड देखने को मिली है और जो 4 आवर की क्लोजिंग है वो भी हमें 4 यूएसडी से ऊपर ही देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल 4 यूएसडी अभी सपोर्ट एरिया और 4.8 यूएसडी वाला रेजिस्टेंस एरिया, क्योंकि अभी जब इस कॉइन ने वापस मूव किया तो 4.8 से वापस रिजेक्शन फेस करने को मिला। तो यहाँ से देखिए थोड़ा बहुत अगर बीटीसी यहाँ से 38,000 के अराउंड ट्रेड कर रहा है, या तो 38,000 वाले लेवल को ब्रेक करके और नेक्स्ट जो इसका स्टॉपेज एरिया है वो 40,000 के लेवल का रहेगा, तो वहाँ ट्राई करेगा, तो उसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट इस कॉइन के प्राइस पर देखने को नहीं मिलेगा। यानी कि बीटीसी मूव करेगा, अच्छा ब्रेकआउट लेगा, तो ऐसा नहीं है कि ये भी उसके साथ साथ मूव करेगा, या तो ये उससे पहले ही मूव कर सकता है या उसके बाद मूव करे, तो ये कोई बहुत ज़्यादा। लेकिन अगर बीटीसी ड्रॉप होता है, 40,000 को ट्राई किया और वहाँ से रिजेक्ट हुआ, या अभी वापस 38,000 को ट्राई करो, वहाँ से हार्डली रिजेक्शन देखने को मिले, तो हालांकि हार्डली रिजेक्शन के बहुत कम चांसेस है क्योंकि 2-3 बार 4 बार ट्राई कर चुका है, अब ऑलमोस्ट ब्रेक होने के चांसेस है। हालांकि 38,200 को ट्राई कर लिया था तो 40,000 को ट्राई करने के मैक्सिमम चांसेस है, तो ट्राई करता है ये कॉइन भी 4.3 4.4 तक जाएगा। और अगर रिजेक्ट होगा BTC 37,000 तक वापस आ जाता है तो ये कॉइन 3.6 3.4 तक आ सकता है। तो हमारे लिए ओवरऑल बाइंग अपॉर्चुनिटी क्या रहेगी, बहुत ज़्यादा जल्दीबाजी नहीं करनी है इस कॉइन में, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल भी नहीं है, हम एक नॉर्मल ट्रेड के बेसिस पर प्रॉफिट। और ये भी आपको ध्यान रखना है स्पोर्ट के अंदर या मार्केट में ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आपको रोज़ प्रॉफिट होगा, 4 दिन के अंदर कभी प्रॉफिट होगा, कभी 8 दिन के अंदर प्रॉफिट होगा, एक महीना भी 20 दिन भी होल्ड करना पड़ सकता है। अभी हालांकि मार्केट अच्छा खासा मूव कर रहा है, back to back coins move कर रहे हैं, फ्लक्चुएशन ज़्यादा है, डेली के बेसिस पर 20% 10% का डंप हो रहा है या ऊपर मूव कर रहे हैं, फिर करेक्शन हो रहा है, फिर आ, कुछ कॉइन्स मूव कर रहे हैं, तो ओवरऑल मूवमेंट अच्छा है मार्केट के अंदर, इसलिए आप रेगुलर बेसिस पर प्रॉफिट जनरेट कर पा रहे हैं। लेकिन वो सिचुएशन जब हम 2022 के मिड से लेके एंड वाले टाइम में जब लगातार मार्केट में ड्रॉप हुआ या स्टेबिलिटी रही नवंबर में दिसंबर में, उस टाइम में अगर आप रहेंगे तो आपको कभी-कभी एक महीने दो महीने भी प्रॉफिट जनरेट करने के लिए वेट करना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट में मूवमेंट ही नहीं है। 2% 3% कॉइन्स मूव कर रहे हैं, फिर डंप कर रहे हैं, फिर वापस थोड़ा बहुत मूव कर रहे हैं, तो ये सिचुएशन रहती है। तो अभी अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो जस्ट वेट करिए, बहुत जल्दीबाजी नहीं करनी है, जल्दीबाजी में कैपिटल आप कमा देंगे, लूज कर देंगे। एंट्री क्या रहेगी, 3.6 और 3.3 वही लेवल रहेंगे। उससे पहले आपकी एंट्री जो वो रिस्की हो सकती है, हम बार बार बताते हैं, यहाँ भी हमने बताया था, फिर भी कुछ लोगों ने इस कॉइन को 4 USD उससे बाई ऊपर बाई कर लिया था। आई होप आपने अगर बाई किया है तो आप रिकवर हुए होंगे, आपको रिकवरी प्राइस पर सेल कर देना है, प्रॉफिट पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना। अगर आपकी ऊपर की बाइंग है तो 3.6 और 3.3 वाले लेवल पर ही बाई करना है, बाई लिमिट लगा कर रखनी है 70-30 के रेशो में। वापस मूव करेगा, वापस 4.5 से लेके 4.8 या 5 USD तक ट्राई करेगा इजीली। आपके लिए क्विक टारगेट रहेंगे 4.4 और 4.8 USD वाले लेवल, जहाँ पर आपको 60-40 के रेशियो में सेल करना है। जो शॉर्ट टर्म वाले वो 5.5 तक का टारगेट रखेंगे। शॉर्ट टर्म के लिए आपको ट्वेंटीज, फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज से लेके 1 मंथ तक का वेट करना पड़ सकता है। इसके अलावा जितने भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगी और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.